नमस्कार, Indian News में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रीति विश्वास। आइए जानते हैं आज का दिन आपके लिए कैसा होगा। वैदिक ज्योतिष शास्त्र में कुल बारह राशियों का वर्णन किया गया है। हर राशि का स्वामी ग्रह होता है। ग्रह नक्षत्रों की चाल से rashifal का आकलन किया जाता है। आज आठ जनवरी दो हज़ार चौबीस दिन सोमवार है और सोमवार का दिन महादेव की पूजा उपासना के लिए समर्पित होता है। तो चलिए जानते हैं आज के दिन किन राशि वालों को होगा लाभ और किन राशि वालों को रहना होगा आज के दिन सावधान। मेष राशि, आज आपको अपने स्वभाव में कुछ परिवर्तन देखने को मिलेंगे जिन्हें देखकर आपके परिवार के सदस्य भी हैरान रह जाएंगे। यदि आप आज किसी को धन उधार दे रहे हैं तो आपको उस धन को वापस मिलने में कठिनाई होगी, इसलिए आज यदि किसी को धन उधार दें तो परिवार के किसी सदस्य से सलाह मशवरा अवश्य करें। वृषभ राशि, विद्यार्थियों को आज अपने गुरुजनों का भरपूर सहयोग व साथ मिलेगा, जिसके कारण उन्हें शिक्षा में आ रही जो समस्या है उससे मुक्ति मिलेगी। साझेदारी में यदि आप आज किसी व्यवसाय व्यवसाय को शुरू करने की सोच रहे हैं तो उसमें भी आज आपको अपने पार्टनर के ऊपर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है। मिथुन राशि, मिथुन राशि, आज आप लोगों से बातचीत करने के बजाय वह काम करना पसंद करेंगे जिससे आपके ज्ञान में वृद्धि होगी, लेकिन इसमें भी आपको ध्यान देना है कि आप किसी भी ऐसे व्यक्ति के बहकावे में नहीं आना है जिसके लिए आपको नुकसान झेलना पड़े। karkrashi, karkrashi के जातक सायंकाल का समय आज आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ किसी शादी समारोह में सम्मिलित हो सकते हैं। यदि व्यापार में आज आपको किसी से धन उधार लेना पड़े तो कुछ समय के लिए रुक जाएं, अन्यथा आपके लिए उधार चुका पाना संभव नहीं होगा। सिंह राशि, सिंह राशि के जातक यदि आपको पहले से कोई रोग है तो उसके कष्टों में भी आज वृद्धि हो सकती है। यदि ऐसा हो तो किसी चिकित्सा से यानी चिकित्सक से सलाह मशवरा अवश्य करें। और आज आपको कुछ बेवजह की चिंता भी परेशान करेगी, जिनके कारण आज आप थोड़ा उदास रहेंगे और अपने काम पर भी ध्यान नहीं दे पाएंगे। कन्या राशि, प्रेम जीवन जी रहे लोगों में आज कुछ बदलाव देखे जा सकते हैं, जिसके कारण वह परेशान रहेंगे और उनमें आपसी वाद विवाद भी होगा। परिवार में यदि कोई सदस्य विवाह योग्य है तो आज उनके विवाह प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है। तुला राशि, पारिवारिक एकता बढ़ेगी। आज आपके पिताजी को कोई रोग परेशान कर सकता है, इसलिए उनको बाहर के खान पान आदि से परहेज रखने के लिए कहें। यदि आप किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ समय के लिए रुक जाएं।
वृश्चिक राशि, यदि सरकारी नौकरी से जुड़े छात्रों ने अपने किसी कानूनी कार्य को लंबे समय से छोड़ा हुआ है तो आज उन्हें वह पूरा करना पड़ सकता है। व्यापार कर रहे लोगों को आज लंबे समय से रुका हुआ धन प्राप्त होने से उनकी प्रसन्नता का ठिकाना ना होगा। धनु राशि, यदि घर के लोगों के दिलों में कुछ खटास चल रही है तो आज आप उसे भी दूर कर सकते हैं। स्वास्थ्य के प्रति भी आज आपको थोड़ा सावधान रहना होगा क्योंकि आपको कुछ पेट संबंधित समस्याएं हो सकती हैं जिनके कारण आप परेशान रहेंगे। मकर राशि, business से जुड़े लोगों को आज कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। जो लोग शेयर बाजार अथवा लॉटरी आदि में निवेश करते हैं उनके लिए आज दिन उत्तम रहने वाला है। कुंभ राशि, आज आप अपने जीवन साथी से किसी बात पर नोकझोंक होने के कारण परेशान रहेंगे, लेकिन आप उन्हें मनाने में भी सफल रहेंगे। जो लोग विदेशों से जुड़ा व्यापार करते हैं उनको आज कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है जिसके कारण आप प्रसन्न रहेंगे। मीन राशि, यदि आज आप कुछ धन अपने भविष्य के लिए निवेश करेंगे तो वह भविष्य में आपको लाभ दे सकता है। आज व्यापार कर रहे लोगों के पीछे विरोधी उनके कामों में रोड़ा अटकाने की पूरी कोशिश करेंगे, जिसके कारण उनकी कुछ डील छूट भी सकती है। ज्योतिष शास्त्र की एक शाखा अंक शास्त्र के जरिए बिना जन्म कुंडली के भी भूत, भविष्य और वर्तमान जाना जा सकता है। गणित के अंकों से आप जान सकते हैं कि आपका आने वाला समय कैसा होगा, आपका जीवन कैसा होगा, किससे आपकी मित्रता होगी, किस व्यक्ति से आपकी शत्रुता। साथ ही आप और भी बहुत कुछ जान सकते हैं अंक शास्त्र से। चलिए जानते हैं कि आपके लिए आज का दिन कैसा भाग्य लेकर आ रहा है। मूलांक एक, मूलांक एक के जातक आज आपको अपने सारे काम अकेले ही पूरे करने होंगे। दिन की शुरुआत तो ऊर्जा के साथ होगी, पर शाम होते होते मानसिक और शारीरिक थकान महसूस हो सकती है। उपाय करें, काले और नीले रंग के कपड़े न पहने। मूलांक दो, मूलांक दो के जातक आज अधिकारियों से आपको सहयोग मिलेगा। शाम के समय परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा। बाहर भोजन के लिए भी जाना हो सकता है। उपाय करें, रात में दूध का सेवन ना करें। मूलांक तीन, मूलांक तीन के जातकों के लिए आज का दिन प्रॉपर्टी में निवेश करने का की संभावना का हो सकता है। किसी नए काम की शुरुआत भी हो सकती है, लेकिन कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। हालांकि दिन के अंत तक आप सभी परेशानियों का हल ढूंढ लेंगे। उपाय भी करें, काले चने का दान करें। मूलांक चार, मूलांक चार के जातक अभी फिलहाल के लिए किसी नए काम की शुरुआत से बेहतर है कि अपने पुराने अधूरे कामों को आप पूरा करें। दिन आपके अनुकूल है। व्यर्थ की मौज मस्ती और ख्याली दुनिया में रहकर समय खराब न करें। उपाय करें, किसी जरूरतमंद को भोजन करवाएं, सफल उपाय है। मूलांक पांच, मूलांक पांच के जातक जीवन साथी की सलाह फायदेमंद आपके लिए साबित हो रही है। काफी लंबे समय से चली आ रही किसी बीमारी से भी आज राहत मिलती दिख रही है। उपाय करें, काली उड़द की दाल को जल में प्रवाहित करें।
मूलांक छह। मूलांक छह के जातक आज पूरा दिन आपका मन प्रसन्न रहेगा। प्रॉपर्टी में निवेश करने के बारे में भी सोच सकते हैं। घर के सामान की खरीदारी भी की जा सकती है और परिवार के साथ भी समय अच्छा बीतेगा। अच्छे फल के लिए उपाय करें, घर में कोई जंग लगी हुई लोहे की वस्तु है तो उसे बाहर निकाल दें। मूलांक सात। मूलांक सात के जातक लोहे का औजार सावधानी से इस्तेमाल करने के लिए आपको सलाह दी जा रही है आज, और आलस्य के कारण आज कुछ काम भी देरी से पूरे होंगे। आज आप अधिकांश समय घर पर आराम करने में बिताएंगे। उपाय कर सकते हैं, सरसों के तेल में छाया दर्शन कर शनि मंदिर में दान करें। मूलांक आठ। मूलांक आठ के जातक आज के दिन शुरू किया गया काम जो है वह आपको भविष्य में लाभ देगा। आलस्य को त्याग दें, आज के दिन का सदुपयोग करने की पूरी पूरी कोशिश करें, फायदा आप ही के लिए। उपाय, शनि देव के मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलाएं। मूलांक नौ। मूलांक नौ के जातक जमीन जायदाद संबंधी मामलों को लेकर आज बहस हो सकती है। कार्य क्षेत्र पर भी किसी कर्मचारी के साथ बहस में उलझने से बचना है। संभवतः वाणी पर संयम रखें और उपाय करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। आइए अब जानते हैं आज का पंचांग। हिंदू पंचांग के अनुसार जनवरी आठ दो हज़ार चौबीस सोमवार, पौष माह की कृष्ण पक्ष द्वादशी तिथि है। सूर्य और चंद्रमा का समय सूर्योदय सुबह सात बजकर तेरह मिनट पर, सूर्यास्त शाम पांच बजकर बावन मिनट पर। चंद्रोदय आठ जनवरी रात तीन बजकर तिरपन मिनट पर, चंद्रास्त आठ जनवरी रात दो बजकर सैतालीस मिनट पर। तिथि कृष्ण पक्ष द्वादशी आठ जनवरी रात बारह बजकर छियालीस मिनट से आठ जनवरी रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक। कृष्ण पक्ष त्रयोदशी आठ जनवरी रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से नौ जनवरी रात दस बजकर पच्चीस मिनट तक। नक्षत्र अनुराधा सात जनवरी रात दस बजकर आठ मिनट से आठ जनवरी रात दस बजकर तीन मिनट तक। ज्येष्ठा आठ जनवरी रात दस बजकर तीन मिनट से नौ जनवरी रात नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। करण कौलव आठ जनवरी रात बारह बजकर छियालीस मिनट से आठ जनवरी दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक। तैतिल आठ जनवरी दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट से आठ जनवरी रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक। गर आठ जनवरी रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से नौ जनवरी सुबह ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक। योगगंड आठ जनवरी सुबह चार बजकर बावन मिनट से नौ जनवरी सुबह दो बजकर पचपन मिनट तक। वृद्धि नौ जनवरी सुबह रात दो बजकर पचपन मिनट से दस जनवरी रात बारह बजकर बाईस मिनट तक। अशुभ काल राहु सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट से नौ बजकर तिरपन मिनट तक। यमगंड सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट से दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक। कुलिक दोपहर एक बजकर तिरपन मिनट से तीन बजकर तेरह मिनट तक। दुर्मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चौवन मिनट से एक बजकर सैंतीस मिनट तक एवं दोपहर तीन बजकर दो मिनट से तीन बजकर चौवालीस मिनट तक। वर्ज्यम रात तीन बजकर सत्ताईस मिनट से सुबह चार बजकर उनसठ मिनट तक।
शुभकाल अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से बारह बजकर चौवन मिनट तक। अमृतकाल सुबह ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर सत्रह मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त सुबह पांच बजकर सैंतीस मिनट से छह बजकर पच्चीस मिनट तक। तो ये तो थी आज की rashifal, अंक राशि और पंचांग। कल फिर मिलेंगे Indian News में आपके भाग्य के बदलते सितारों की दशा को लेकर हमारे विशेष कार्यक्रम rashifal में। तब तक के लिए नमस्कार।
हिंदू धर्म में सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित है। इस दिन शिव भक्त भगवान शिव की पूजा करते हैं और व्रत रखते हैं। शिव भगवान को कल्याणकारी और दयालु देवता माना जाता है। भगवान शिव की पूजा करने से जीवन में आने वाली सारी बाधाएं दूर हो जाती है। इसके साथ ही करियर में सफलता प्राप्त होती है और बिगड़े काम बन जाते हैं। हर कार्य में सफलता मिलती है। भगवान शिव को देवों के देव महादेव भी कहा जाता है। सोमवार का दिन शिव जी की पूजा करने से अच्छा फल प्राप्त होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा करते हैं। तो आइए जानते हैं सोमवार के दिन किस उपाय से आप भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं।
हिंदू मान्यताओं के अनुसार सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति सोमवार के दिन भगवान शिव की पूजा करता है, भगवान शिव उससे प्रसन्न हो जाते हैं और उसकी मनोकामना पूरी करते हैं। इसके अलावा जो लोग सोमवार का व्रत रखते हैं, उनके जीवन से दुख, सेहत संबंधी परेशानियां और आर्थिक तंगी जैसी समस्याएं खत्म हो जाती हैं। सोमवार के दिन सुबह जल्द स्नान करें। इसके बाद पूजा के वक्त महामृत्युंजय मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करें। सोमवार के दिन सुबह शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं और साथ ही साथ ओम नमः शिवाय का जाप करते रहें। इसके अलावा सोमवार के दिन पूजा में बेलपत्र, अक्षत और फूलों का इस्तेमाल करना चाहिए। पूजा में पीले चंदन का इस्तेमाल करें। इसके साथ ही भगवान शंकर को प्रिय धतूरे का पुष्प, भांग, नागलिंग, बेलफल, श्रीफल भगवान शिव को समर्पित करें। सोमवार के दिन रुद्राभिषेक करना बहुत ही अच्छा माना जाता है। हर अलग कार्य के लिए अलग अलग चीजों से रुद्राभिषेक किया जाता है। ऐसा करने से जीवन संबंधित समस्याएं दूर होती हैं। शिवलिंग पर घी से अभिषेक करने से संतान की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर गंगा जल से अभिषेक करने से दुखों और पापों से मुक्ति मिलती है।
सोमवार के दिन शिवलिंग पर गन्ने के रस से अभिषेक करने पर आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। सरसों के तेल से शिवलिंग पर अभिषेक करने से शत्रुओं से छुटकारा मिलता है। शिवलिंग पर शहद से अभिषेक करने से ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। सोमवार के दिन जल में केसर मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करने से वैवाहिक जीवन की समस्याओं से छुटकारा मिलता है।
सोमवार के दिन श्रद्धालुओं को किस प्रकार से भगवान शिव की पूजा अर्चना किया जाना चाहिए, चलिए जानते हैं।
सोमवार के दिन शिव मंदिर में दीपदान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन शिव मंत्र ओम नमः शिवाय का एक सौ आठ बार जाप करें। इस दिन कच्चे चावल में काले तिल मिलाकर दान करें, इससे पितृदोष दूर होते हैं। सोमवार के दिन सुबह के समय शिव मंदिर में रुद्राक्ष अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे वैवाहिक जीवन सुखमय रहता है। भगवान शिव की पूजा के वक्त हरा, लाल, सफेद, केसरिया या पीले रंग के वस्त्र पहनना शुभ माना जाता है। सोमवार के दिन शिवलिंग पर चमेली के फूल अर्पित करें। जिन लोगों का विवाह नहीं हो पा रहा है या विवाह में किसी तरह की समस्या आ रही है तो उन्हें सोमवार के दिन सुबह जल्द उठकर स्नान आदि करने के बाद भगवान शिव की पूजा और उनका अभिषेक करना चाहिए। सोमवार की पूजा में कभी भी काले रंग के वस्त्र धारण करके ना बैठें। इसके साथ ही काले रंग के वस्त्रों का इस्तेमाल भी ना करें। भगवान शिव की पूजा में तुलसी पत्ते का प्रयोग नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि नारियल चढ़ाते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि शिव को जी को नारियल चढ़ाना शुभ होता है, लेकिन उन्हें नारियल का पानी कभी नहीं चढ़ाना चाहिए। शिव जी को हमेशा सूखा नारियल ही अर्पित करें।
केदारनाथ से आगे है अमरनाथ और उसके आगे है कैलाश पर्वत। हिमालय का कण कण शिव शंकर का स्थान है। बाबा अमरनाथ को बर्फानी बाबा के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें बर्फानी बाबा इसलिए कहा जाता है कि उनके स्थान पर प्राकृतिक रूप से बर्फ का शिवलिंग निर्मित होता है।
पांडवों की भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें हत्या के पाप से मुक्त कर दिया था। मान्यता है महाभारत के युद्ध में विजयी होने पर पांडव अपने भाइयों की हत्या से मुक्ति के लिए भगवान शिव का आशीर्वाद पाना चाहते थे, परंतु भगवान उनसे कर्म से खुश नहीं थे।
इसलिए वे केदारनाथ चले गए, जहां भगवान शिव ने भैंसे का रूप बनाकर पांडवों को किया था पाप मुक्त, जिसके बाद पांडव भी उनके दर्शन के लिए केदारनाथ पहुंच गए। पांडवों के वहां पहुंचने पर भगवान शिव ने भैंसे का रूप धारण कर लिया, जिसके बाद वे अन्य पशुओं के बीच चले गए ताकि पांडव भगवान शिव के उस रूप को पहचान न सकें। भगवान शिव पांडवों की इच्छा शक्ति से प्रसन्न हुए और उन्हें दर्शन देकर हत्या के पाप से मुक्त होने का आशीर्वाद दिया। धार्मिक मान्यता है कि उसी समय केदारनाथ में भैंसे की पीठ को शिव का रूप मानकर पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यता अनुसार केदारनाथ को द्वादश ज्योतिर्लिंगों में ग्यारहवां माना जाता है। साथ ही यह सबसे पवित्र स्थलों में से एक है। हम सबके प्रिय भगवान शिव स्वयंभू हैं। पुराणों में उनकी उत्पत्ति का विवरण मिलता है। विष्णु पुराण के अनुसार ब्रह्म भगवान विष्णु के नाभि कमल से पैदा हुए, जबकि शिव भगवान विष्णु शिव के माथे के तेज से उत्पन्न बताए गए हैं। विष्णु पुराण के अनुसार माथे के तेज से उत्पन्न होने के कारण ही शिव हमेशा योग मुद्रा में रहते हैं। श्रीमद् भागवत के अनुसार एक बार जब भगवान विष्णु और ब्रह्मा अहंकार से अभिभूत हो स्वयं को श्रेष्ठ बताते हुए लड़ रहे थे, तब एक जलते हुए खंभे से भगवान शिव प्रकट हुए। ब्रह्मा जी ने शंकर भगवान को आठ नाम दिए हैं: रुद्र, शर्व, भाव, उग्र, भीम, पशुपति, ईशान और महादेव। शिव पुराण के अनुसार यह नाम पृथ्वी पर लिखे गए थे। सोमवार को अगर भगवान भोलेनाथ की पूरे समर्पण से आराधना की जाए तो वे अपने भक्तों के सारे कष्ट दूर कर देते हैं। भगवान शंकर का ना आदि है ना अंत है। उनकी इच्छा के बिना इस पूरे ब्रह्मांड में एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। हमारे देश में भगवान भोले के बारह ज्योतिर्लिंगों के साथ ही कई प्रसिद्ध मंदिर भी हैं। इन मंदिरों के दर्शन मात्र से ही न सिर्फ भक्तों की हर मनोकामना पूरी हो जाती है, बल्कि मोक्ष के द्वार भी खुल जाते हैं। केदारनाथ धाम हिमालय की गोद में बसा भगवान भोलेनाथ का धाम केदारनाथ मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है। केदारनाथ धाम की स्थापना पांडव वंश के जन्मेजय द्वारा की गई थी। यह मंदिर कत्यूरी शैली में बना हुआ है। इस मंदिर के दर्शन मात्र के लिए कठिन यात्रा तय करनी पड़ती है। अमरनाथ धाम बाबा अमरनाथ की गुफा, जो कि बाबा बर्फानी के नाम से भी प्रसिद्ध है, यह भगवान शिव जी के प्रमुख धार्मिक स्थलों में से एक माना जाता है। काफी दुर्गम रास्ता होने के बावजूद हर साल हजारों भक्त यहाँ दर्शन करने जाते हैं। अमरनाथ तीर्थों का तीर्थ कहलाता है। यहाँ शंकर जी ने माँ पार्वती को अमृत का रहस्य बताया था। महाकालेश्वर मंदिर। उज्जैन में स्थित महाकालेश्वर का मंदिर भी बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक माना गया है। बिना यहाँ दर्शन किए बारह ज्योतिर्लिंगों की यात्रा पूर्ण नहीं मानी जाती है। महाकालेश्वर मंदिर में लिंग स्वरूप भोलेनाथ की प्रतिमा दक्षिणामुखी है। मुरुदेश्वर शिव मंदिर। भगवान शिव जी का यह मंदिर कर्नाटक में स्थित है। यह अरब सागर के तट पर है, जो कि मैंगलोर से लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यहाँ लगी शिव जी की मूर्ति विश्व की सबसे बड़ी मूर्ति मानी जाती है। काशी विश्वनाथ मंदिर। यह मंदिर वाराणसी में स्थित है। यह भी बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक माना गया है। यहाँ बहती गंगा और भगवान भोले के दर्शन मात्र से ही मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। रामेश्वरम। तमिलनाडु के रामनाथपुरम में रामेश्वरम मंदिर स्थित है। यह भी बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। इसके साथ ही यह मंदिर चार धामों में से भी एक है।
वैसे तो महादेव के पास कई अस्त्र शस्त्र मौजूद है, जिनमें से कुछ विशेष अस्त्रों के बारे में आइए जानते हैं।
पिनाक धनुष। भगवान शिव का यह धनुष महाप्रलयकाली है। देवताओं के शिल्पी विश्वकर्मा ने स्वयं इसका निर्माण किया है। भगवान शिव ने इसी धनुष से त्रिपुरों का नाश किया था। तब से भोलेनाथ का एक नाम त्रिपुरारी भी है। बाद में भगवान शिव ने ये धनुष अपने परम भक्त राजा देवरात को सौंप दिया था। ये राजा जनक के पूर्वज थे। देवी सीता के स्वयंवर में भगवान श्री राम के हाथों से ये धनुष भंग हो गया था। भगवान शिव के हाथों में सदैव त्रिशूल नजर आता है। ये अस्त्र भगवान शिव के स्वरूप से जुड़ा है। इस त्रिशूल से भगवान शंकर ने अनेक राक्षसों का वध किया था। राक्षस राज रावण से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उसे अपना त्रिशूल दे दिया था। रावण की मृत्यु के बाद त्रिशूल स्वयं शिव जी के पास चला आया।
चक्र। आमतौर पर चक्र भगवान विष्णु और श्री कृष्ण के स्वरूप से जोड़कर देखा जाता है, लेकिन धार्मिक ग्रंथों के अनुसार ये चक्र भगवान शिव ने ही प्रदान किया था। एक बार जब भगवान विष्णु शिव जी की पूजा कर रहे थे, पूजा में एक फूल कम पड़ गया, तब विष्णु ने अपनी आंख शिव जी को चढ़ाने लगे। उनकी भक्ति देखकर शिव जी प्रकट हुए और विष्णु जी को अपना प्रिय चक्र प्रदान किया और बाद में यह चक्र परशुराम और भगवान कृष्ण को मिला। खड्ग। इसी अस्त्र से मेघनाथ ने लक्ष्मण पर वार करके उन्हें घायल कर दिया था। मेघनाथ पराक्रम में रावण से भी अधिक था। उसने भगवान शिव की घोर तपस्या की और उनसे खड्ग प्राप्त किया। ये अजेय अस्त्र था, इसलिए लक्ष्मण इसके वार से घायल हो गए थे। पाशुपत। इस अस्त्र का वर्णन अनेक धर्म ग्रंथों में मिलता है। महाभारत के अनुसार अर्जुन ने घोर तपस्या कर शिवजी से ये अस्त्र प्राप्त किया था। इसी अस्त्र से कुरुक्षेत्र के युद्ध में अर्जुन ने कई योद्धाओं का वध किया था।
आज बस इतना ही। कल हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे सप्ताह के सातों दिन माने जाने वाले देवी देवताओं की पूजा विधि के साथ। नमस्कार, देखते रहिए Indian News.